नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक अधिगम विकार, जिसे learning_disabilities के नाम से भी जाना जाता है, को लेकर आए हैं। ये प्रत्येक शिक्षक भर्ती एग्जाम या शिक्षक पात्रता परीक्षाओं जैसे CTET, UPTET, all state TETs में ज़रूर एक से दो प्रश्न पूछा जाता है। एक प्रश्न CDP सेक्शन में और एक प्रश्न लैंग्वेज जैसे हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश सेक्शन में भी पूछा जाता है। तो एक से दो प्रश्न आने की संभावना रहती है। तो इस वीडियो में हम पहले की पॉइंट्स देखेंगे, कुछ ट्रिक्स देखेंगे जिससे आप कभी इस अधिगम विकार सेक्शन को भूले ना, और टॉप टेन एमसीक्यूज देखेंगे जो कि पिछले वर्षों में टेट, सीटेट और अन्य स्टेट्स में पूछे गए हैं। कम एमसीक्यू रखे हैं, बहुत छोटा सा वीडियो बनेगा लेकिन इम्पोर्टेंट वीडियो है, तो इस छोटे वीडियो को जरूर देखिएगा। आप फिर अधिगम विकार learning_disabilities को हमेशा ध्यान में रख पाएंगे और एक से दो प्रश्न बहुत आसानी से सही कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत का काम होता है, तो अगर आपको पसंद आए वीडियो तो दोस्तों में भी शेयर कीजिए। तो चलिए कुछ की पॉइंट्स देख लेते हैं कि learning_disabilities है। ये learning_disabilities अधिगम विकार शब्द जो है, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले उन्नीस सौ तिरसठ में सैमुअल किर्क ने किया था। ध्यान रखिए, 1963, 1963 में सैमुअल किर्क ने अधिगम विकार विकार सॉरी learning_disabilities शब्द का प्रयोग किया था। अब learning_disabilities है क्या, ध्यान रखिए कि समान आयु के सेम एज ग्रुप के व्यक्तियों में ज्ञान व कौशल सीखने में कठिनाई को अधिगम विकार के अधिगम विकार के नाम से जाना जाता है। यानी सेम एज ग्रुप के जो स्टूडेंट्स हैं या जो व्यक्ति हैं, कोई भी हो सकता है, उसमें जो सीखना, ज्ञान या कौशल किसी चीज़ को सीखने में जो कठिनाई होता है या जो कठिनाई का स्तर है, उसे अधिगम विकार के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट कुछ अधिगम विकार हैं, ये इंपॉर्टेंट अधिगम विकार मैंने देखे हैं सीटेट के 2011 से लेके 2022-23 तक के एग्जाम में बस यही छह अधिगम विकार से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। मैंने इन्हीं अधिगम विकार को यहाँ लिस्ट किया है, बाकी कुछ अधिगम विकार को मैंने क्वेश्चन में शामिल कर लिया है। तो इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इन्हें लिख लीजिए और इनको दो तीन बार पढ़िए, आपको बहुत आसानी से याद हो जाएंगे ये, और फिर आपके लिए हंड्रेड परसेंट ये वर्क भी करेंगे। तो चलिए, पहला है डिस्लेक्सिया। आपने बहुत आसानी से सुना होगा, डिस्लेक्सिया पठन विकार है, रीडिंग से संबंधित है, ठीक है, रीडिंग से याद रखिए डिस्लेक्सिया, डिस्लेक्सिया तो क्या होगा, पठन विकार, पढ़ने से संबंधित होगा, ठीक है। डिस्ग्राफिया, ग्राफ, ग्राफ को याद रखिए, ग्राफिया आएगा तो ध्यान रखिए लेखन से संबंधित है, ठीक है, किससे, लेखन अक्षमता से संबंधित है, राइटिंग से संबंधित है, ध्यान रखिए। ग्राफिया आ जाए तो राइटिंग से संबंधित है। जब मैं पढ़ता था तो मैंने भी ऐसे ही याद किया था, जब मैंने सीटेट दिया था दो हज़ार में, तब मैंने भी ऐसे ही याद किया था। एलेक्सिया है तो पठन क्षमता से संबंधित है, ध्यान रखिए डिसएलेक्सिया है और सिर्फ एलेक्सिया है तब भी पठन अक्षमता से संबंधित है, ठीक है। तो एलेक्सिया को ध्यान रखिए, चाहे डिसएलेक्सिया आए चाहे एलेक्सिया आए वो पठन अक्षमता से संबंधित हो जाता है। डिसग्राफिया आए तो ग्राफ याद रखिए तो वो लेखन अक्षमता से, राइटिंग से संबंधित हो जाता है। Dyscalculia, कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन, कैलकुलेशन होती है मैथमेटिक्स में तो आ जाएगा गणितीय अक्षमता से, मैथमेटिकल डिसेबिलिटीज, ठीक है। डिस्प्रेक्सिया, प्रेक्सिया को याद रखिए, ये एक इंपॉर्टेंट है, ये पिछले वर्षों में पूछा भी गया है काफी बार कि डिस्प्रेक्सिया गति समन्वय अक्षमता। गति समन्वय का मतलब होता है टाइम और स्पीड में समन्वय ना कर पाना गति अक्षमता कहलाती है। कभी-कभी जैसे देखा होगा कोई छोटा बच्चा होता है, उसकी तरफ आप बॉल फेंकें तो वो बॉल पे भाग कर तो जाता है पकड़ने के लिए, बट बॉल को पकड़ नहीं पाता है, तो क्या होता है उसका जो गति है और जो टाइमिंग है उसमें मिसमैच हो जाता है, तो वो कहलाता है गति समन्वय अक्षमता, ठीक है, इसे कहते हैं डिस्प्रेक्सिया। अगला है aphasia. Aphasia भी ध्यान रखिए, भाषा अक्षमता या भाषा घात कहते हैं इसे, तो aphasia, aphasia को ध्यान रखिए, भाषा अक्षमता। फिर Disthemia, तो Disthemia का ध्यान रखिए, तनाव वाली स्थिति को Disthemia कहते हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट्स हैं जो कि सीटेट के पिछले एग्जाम्स में आए हुए हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर से एक बार एलेक्सिया, डिस्लेक्सिया कुछ भी आ जाए तो पठन क्षमता, डिस्ग्राफिया ग्राफ से यहाँ ध्यान रखिए, राइटिंग से संबंधित, कैलकुलिया आएगा तो, तो आप बता ही देंगे, dyscalculia कैलकुलेशन, मैथमेटिक्स, डिस्प्रेक्सिया ध्यान रखिए, मैंने एग्जाम्पल बता ही दिया, गति और टाइम, आप ये एग्जाम्पल को ध्यान रख लीजिए, कहीं अगर आता है तो आप आसानी से रिलेट कर पाएंगे। Aphasia भाषा अक्षमता है, ठीक है, बोलने में जो परेशानी है और वो होती है भाषा अक्षमता। Disthemia तनाव वाली स्थिति। प्रश्न देखते हैं हम, दस प्रश्न हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सीटेट में आए हुए, यूपी टेट में आए हुए प्रश्न लिए गए हैं यहाँ पे। तो डिस्लेक्सिया में ये करने में, सॉरी फिर से देखते हैं, डिस्लेक्सिया में ये करने में कठिनाई होती है, क्या करने में कठिनाई होती है, पढ़ने में या बर्तनी में, ठीक है, रीडिंग एंड स्पेलिंग। अब यहाँ पे प्रश्न थोड़ा घूम जाता है कभी कभी, स्पेलिंग में बच्चा घबरा जाता है कि ये सही है या गलत है। देखो स्पेलिंग भी तो पढ़ना ही है, ठीक है, व्यक्त करने में तो ये गलत है, खड़ा होने में गलत है, बोलने में गलत है, बोलने को aphasia कहते हैं। तो सही आंसर होगा पढ़ने में, पढ़ना, स्पेलिंग बर्तनी जो है वो भी पढ़ना ही है, तो सही आंसर होगा वो पहला। प्रश्न नंबर दो देखिए, डिस्लेक्सिया संबंधित है। डिस्लेक्सिया किससे संबंधित है? मानसिक विकार से, मेंटल से संबंधित नहीं है। गणितीय विकार से ये भी गलत है, वो dyscalculia होता है। और पठन विकार से, तो ये बिल्कुल सही है जो अभी बताया था, रीडिंग से संबंधित है, और व्यवहारिक विकार से ये भी गलत है। एक बार मैं और बताऊं, इंग्लिश जब आप पेपर सीटेट का करें तो इंग्लिश वाले सेक्शन को थोड़ा-थोड़ा जरूर देख लें, क्योंकि डिस्लेक्सिया आप समझ जाएंगे रीडिंग, ठीक है। और कभी-कभी इंग्लिश वाला ना देखने पे हिंदी कठिन आती है, तो कभी-कभी हमसे आंसर गलत हो जाता है। तो इस तरीके के प्रश्नों में आप इंग्लिश वर्जन का भी सहारा ले सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन देखिए, जब एक बच्चा जो है किससे ग्रस्त है वो बताना है। जब सा और बाज, ठीक है, और न्यूक्लियर अनक्लियर में अंतर नहीं कर पाता तो वह किससे संबंधित है। तो सा को सा और बाज में अंतर नहीं कर पा रहा है, न्यूक्लियर अनक्लियर में अंतर नहीं कर पा रहा है, यानी वो पढ़ नहीं पा रहा है ढंग से, ठीक है, दोनों चीज़ों को। अगर वो पढ़ जाए कि ऐसे डब्ल्यू सा है, डब्ल्यू ए एस बाज है, न्यूक्लियर है या अनक्लियर है, अगर पढ़ ले तो क्या होगा, कंफ्यूजन गलत हो जा, क्लियर हो जाएगा। बट वो पढ़ नहीं पा रहा है तो पठन विकार है, और पठन विकार को क्या कहते हैं, पठन विकार रीडिंग डिसेबिलिटीज को डिस्लेक्सिया कहते हैं। तो सही आंसर डिस्लेक्सिया होगा, बाकी सारे आंसर गलत हो जाएंगे। प्रश्न नंबर चार देखिए, शारीरिक रूप से सक्षम बच्चों को सामान्यतः क्या होता है। जो शारीरिक रूप से तो सक्षम है, ठीक है, हष्ट पुष्ट है, लेकिन उसमें क्या होता है, तो ये सीटेट में प्रश्न पूछा गया है, बट मैं नहीं कह सकता कहाँ तक ये सही है, इसलिए मैंने इस प्रश्न को रखा है। Disthemia गलत है, जो कि अभी बताया था मैंने, तनाव वाली स्थिति है। Dyscalculia मैथमेटिक्स, तो ये भी गलत है, और डिस्लेक्सिया ये भी गलत है, पठन विकार। डिस्ग्राफिया आंसर दिया हुआ है सीटेट ने जो माना है सीबीएसई ने, वो डिस्ग्राफिया दिया हुआ है कि लेखन से संबंधित उनमें सामान्यता अक्षमता पाई जाती है कि उनका राइटिंग अच्छा नहीं होता है। तो इसको आप ध्यान रख लीजिए, ये सीटेट में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर पांच, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता क्या कहलाती है। ये मैंने अभी बताया था, गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता, टाइम और स्पीड में जो समन्वय नहीं होना, वो डिस्प्रेक्सिया कहलाता है। सही आंसर है डिस्प्रेक्सिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छह, भाषा अभिबोधन से संबंधित क्या है। तो भाषा अवबोधन का मैंने बताया था aphasia. अब देखिए कभी-कभी ये हिंदी पढ़ते हैं ना, चलाघात, पठन वैकल्य, वाक संबंध रोग, तो इसमें हमारा कंफ्यूजन हो सकता है, इसलिए इस तरीके के प्रश्नों में आप इंग्लिश सेक्शन को एक बार जरूर देख लें। जैसे भाषाघात, aphasia लिखा हुआ है ना, तो आपको कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा, ठीक है। भाषा अवबोधन में भाषाघात होता है aphasia, तो सही आंसर aphasia. प्रश्न नंबर सात देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है। ये भी सीटेट में आए हुए प्रश्न है, कौन सा विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है। तो इसमें जो है आत्मविमोह, प्रमस्तिष्क घात, प्रमस्तिष्क घात, सेरेब्रल पॉल्सी कहते हैं, ऑटिज्म है, पर अभिघात, अब पर अभिघातज तनाव, पोस्ट जो दिया है ट्रूमेटिक और न्यू अवधान सक्रिय विकास, अटेंशन डेफिसिट हाइपरसिटी डिसऑर्डर जो दिया हुआ है, इनमें से कौन सा जो है विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है बताना है। तो जो विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है वो है तीसरा, ठीक है। ये जो है पर अभिघातक तनाव जो है वो क्या होता है, एक तरीके का चिंता विकार है, ठीक है, जबकि चिंता विकार है, ठीक है। तो ये विकासात्मक विकार का उदाहरण नहीं है। विकास मतलब, ठीक है, एक तरीके से उसके डेवलपमेंट से संबंधित नहीं है, क्योंकि ये एक चिंता विकार है, ठीक है। बाकी जो आत्मविमोह है, सेरेब्रल पॉल्सी, ये निद्रा रोग वगैरह होते हैं, ठीक है, ये सेरेब्रल पॉल्सी जो इस तरीके के रोग होते हैं, अटेंशन डेफिसिट हाइपरसिटी डिसऑर्डर, ये विकासात्मक विकार है, इसको आप याद रखिए, प्रश्न अच्छा है ये। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना और अक्सर चाक्षुष स्मृति का हाथ संबंधित है। कीवर्ड्स को पकड़िए कि अक्षरों के क्रम को पढ़ने में, तो पढ़ने में भैया आ गया रीडिंग, ठीक है, क्रम अगर कीवर्ड्स को पकड़ेंगे आसानी से आंसर कर पाएंगे। पढ़ने में रीडिंग, रीडिंग का मतलब होता है डिस्लेक्सिया, तो ये आंसर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका उदाहरण है? तो विकृत लिखावट, लिखावट से संबंधित आ गया राइटिंग, और राइटिंग मैंने बताया था ग्राफिया, याद रखिए, तो राइटिंग ग्राफिया, देखिए पहला आंसर सही हो जाएगा डिसग्राफिया। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, एक औसत बुद्धि वाला बच्चा यदि भाषा को पढ़ने एवं समझने में कठिनाई प्रदर्शित करता है तो ये संकेत देता है कि बच्चा किसका लक्षण प्रदर्शित करता है। अब किसकी बात हो रही है? भाषा को पढ़ने एवं समझने में, ठीक है, भाषा को पढ़ने एवं समझने में, ठीक है, कठिनाई प्रदर्शित करता है तो ये संकेत देता है कि बच्चा किसका लक्षण प्रदर्शित कर रहा है। तो देखिए भाषा को पढ़ने एवं समझने में रीडिंग और अंडरस्टैंडिंग की बात आ गई, तो ये सही आंसर होगा, देखिए पठन अक्षमता, ठीक है, डिस्लेक्सिया, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ग्यारह, ग्यारह नंबर है कि डिसग्राफिया से संबंधित, सॉरी डिसग्राफिया से प्रभावित बच्चों को मुख्य रूप से किस में कठिनाई होती है? मैंने ग्राफिया बता दिया था, जो ग्राफिया है वो राइटिंग से संबंधित है, ठीक है, वो ग्राफिया किससे संबंधित है? राइटिंग से संबंधित है। और राइटिंग किस में होती है, क्या सीधा सीधा पूछ रहा है, वो है लिखने में, ठीक है। तो हिंदी देख लेंगे, इसके साथ साथ थोड़ा इंग्लिश वर्जन जरूर देखिएगा, जिससे प्रश्नों को आप आसानी से कर पाएंगे। ये मैंने ज़्यादातर प्रश्न ले लिए थे, प्रश्न और भी बन सकते थे बट वो बार बार रिपीट हो जाते हैं, इसलिए मैंने लिमिटेड प्रश्न रखे हैं जिससे वीडियो छोटा बने और सारगर्भित हो, इंपॉर्टेंट हो। तो चलिए, मुझे आशा है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। किसी भी समस्या के लिए आप कमेंट करें, हम उसका अगले वीडियो में समाधान करने की कोशिश करेंगे, आपको रेस्पॉन्स देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।